Hello Friend, एक बार फिर से स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल पर। Friend आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आपके Mobile Screen पे बार-बार आने वाले Add को कैसे आप बंद कर सकते हैं। जी हाँ Friend, अगर आप अपने मोबाइल में कोई भी एप्लीकेशन यूज कर रहे हैं और उस एप्लीकेशन के यूज करते समय अचानक से आपके Mobile Screen पे Add आने लगता है और चाहते हैं कि उस Add को बंद करना चाहते हैं, तो किस तरीके से बंद कर सकते हैं आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो बस वीडियो एंड तक देखना है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक बार लाइक कर देना और चैनल पर नया है तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना है। तो अब बिना देर के चलता अपने फ़ोन के स्क्रीन पे जानते हैं ट्रिक।
देख सकते हैं हम अपने फ़ोन की स्क्रीन पर चुके हैं और यहाँ से अब आपको बताएंगे कि आपके फ़ोन में आने वाले Add को आप कैसे बंद कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले यहाँ पे चलते हैं अपने फ़ोन के सेटिंग को ओपन करते हैं। फ़ोन के सेटिंग ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे कुछ सेटिंग बताएंगे। अगर आप उस सेटिंग को फॉलो कर लेते हैं तो आपके फ़ोन में जो आने वाले Add है वो हमेशा के लिए बंद हो जाएंगे। तो सबसे पहले आपको लास्ट में जाना है। लास्ट में आपको यहाँ पे गूगल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको गूगल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप गूगल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दें तो आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस होगा। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा Add का, आपको Add वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद जैसे Add वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर दें तो आपको यहाँ पे दो आईडी देखने को मिल जाएगा। एक आईडी को आपको यहाँ पे रीसेट करना है और एक आईडी को आपको यहाँ से डिलीट करना है। तो रीसेट करने के लिए आपको रीसेट वाले ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक करना पड़ेगा। उसके बाद इस तरीके से ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको यहाँ पे कंफर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना पड़ेगा। उसके बाद डिलीट वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक करना पड़ेगा और यहाँ पे डिलीट का ऑप्शन आ गया है तो आपको डिलीट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना पड़ेगा। तो यहाँ पे डिलीट वाला आईडी जो है वो डिलीट हो जाएगा और रीसेट वाला जो आईडी है वो रीसेट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ से बैक चले जाना है। बैक जाने के बाद आपको थोड़ा सा ऊपर जाना है और यहाँ पे ऐप्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा। ऐप वाले ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक करना पड़ेगा और यहाँ पे मैनेज ऐप्स का ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक करना पड़ेगा। और जैसे आप यहाँ पे मैनेज ऐप्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो आपके फ़ोन में जितने भी एप्लीकेशन होंगे वो सारे एप्लीकेशन यहाँ पे दिखाई देंगे। तो आपको उस एप्लीकेशन को ढूंढना है जो आपके फ़ोन पे उसके माध्यम से Add आते हैं। तो यहाँ पे हम उस एप्लीकेशन को यहाँ पे ढूंढ लेते हैं। जैसे कि यहाँ पे रिमनी एप्लीकेशन के माध्यम से हमारे फ़ोन की स्क्रीन पे Add आते हैं, तो उस एप्लीकेशन को हमें क्लिक करना पड़ेगा। जैसे उस एप्लीकेशन पे आप क्लिक करते हैं तो इस तरीके से उसका सेटिंग ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आपको एक सेटिंग देखने को मिलेगा अदर परमिशन का, आपको यहाँ पे क्लिक करना पड़ेगा। और जैसे यहाँ पे अदर परमिशन वाले सेटिंग पे आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको चार सेटिंग देखने को मिल जाएंगे और आपको यहाँ पे चारों सेटिंग देख सकते हैं। मैंने यहाँ पे पहले से ही बंद करके रखा हूँ। तो यहाँ पे आपको इस तरीके से चारों सेटिंग को बंद कर देना। बंद करने के लिए आपको करना क्या पड़ेगा, आपको जैसे कि यहाँ पे पहले वाले सेटिंग पे हम क्लिक करते हैं और यहाँ आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से सेटिंग देखने को मिल जाएगा। अगर अलाउ का ऑप्शन पे क्लिक है तो आपको यहाँ पे डन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। ऐसे करके आपको चारों सेटिंग को इस तरीके से बंद कर देना है।
उसके बाद आपको यहाँ से बैक चले जाना है। बैक जाने के बाद आपको उस एप्लीकेशन को ढूंढना पड़ेगा जो आपके स्क्रीन पे तो दिखाई नहीं देते हैं, फिर भी आपको उस एप्लीकेशन के माध्यम से ऐड आते हैं। तो आपको उस एप्लीकेशन को कैसे ढूंढना है, आपको क्या करना पड़ेगा, अपने फ़ोन को डार्क मोड में कर देना है। जैसे आप अपने फ़ोन को डार्क मोड में कर देते हैं तो आप आसानी से उस एप्लीकेशन को ढूंढ सकते हैं। ढूंढने के लिए आपको इस तरीके से ढूंढ लेना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारे फ़ोन में ऐसे फालतू एप्लीकेशन नहीं डाउनलोड है जो हमारे स्क्रीन पे वो एप्लीकेशन का लोगो न दिखे, ऐसे एप्लीकेशन कोई भी नहीं है। तो हम आपको बता देते हैं, जैसे आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा फालतू एप्लीकेशन, तो आपको उसे डिलीट कैसे करना पड़ेगा। डिलीट करने के लिए जैसे कि यहाँ पे हम इस एप्लीकेशन को ले लेते हैं। इस एप्लीकेशन को हमें फालतू लग रहा है, यानी कि इस एप्लीकेशन के माध्यम से हमारी स्क्रीन पे ऐड आते हैं और इसे हमें डिलीट करना है। तो डिलीट करने के लिए इस एप्लीकेशन पे क्लिक करना पड़ेगा। उसके बाद नीचे की साइड देख सकते हैं आपको तीन ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, आपको बीच वाले ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा। ऑन ऑन इंस्टॉल वाले पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक कर देते हैं ये एप्लीकेशन आसानी से डिलीट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ से बैक चले जाना है। बैक जाने के बाद आपको करना पड़ेगा क्या पड़ेगा, आपको एक और सेटिंग यहाँ पे करना पड़ेगा। तो सेटिंग करने के लिए आपको यहाँ पे थोड़ा सा नीचे आना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल देखने को मिल जाएगा कनेक्शन शेयरिंग का, तो इस पर क्लिक करना पड़ेगा। उसके बाद थोड़ा सा नीचे आना है, आपको यहाँ पे एक सेटिंग देखने को मिल जाएगा प्राइवेट डी एन एस। अगर आपको यहाँ पे कनेक्शन शेयरिंग का ऑप्शन नहीं दिख देखने को मिल रहा है आपके सेटिंग में, तो आपको करना क्या पड़ेगा, आपको D N S private D N S को कैसे ढूंढना है, इसके लिए आप यहाँ पे सर्च का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यानी कि हर सेटिंग में, हर फ़ोन के सेटिंग में आपको सर्च का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। आपको यहाँ पे सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और आपको सर्च करना है डी एन एस। जैसे यहाँ पे सर्च कर देते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं फर्स्ट पे आ गया है प्राइवेट डी एन एस, आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको ऑफ कर देना है। ऑफ करने के बाद आपको सेव कर देना है। तो इस तरीके से आप इस तीनों सेटिंग को कर देते हैं तो आपके फ़ोन में जो आने वाले ऐड हैं वो हमेशा के लिए बंद हो जाएंगे। तो इस तरीके से आपको तीनों सेटिंग कर देना है और आपके फ़ोन में जो आने वाले ऐड है वो हमेशा के लिए बंद हो जाते हैं। तो फाइनली आप लोग समझ चुके होंगे कि कैसे आपके फ़ोन में आने वाले ऐड को आप बंद कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करना और चैनल पर नए हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।